Hello students, welcome back to my YouTube channel knowledge ka keeda. So students, हम लास्ट वीडियो में बात कर रहे थे data इंडिपेंडेंस के बारे में। तो लास्ट में क्या हुआ कि मेरी वीडियो के अंदर साउंड आना बंद हो गया, तो इसलिए जहाँ तक साउंड था मैंने उतनी वीडियो वहाँ पे अपलोड कर दी, ठीक है। तो हम लास्ट में यहाँ पे पढ़ रहे थे, जो लास्ट पॉइंट है, it is more difficult to achieve logical data independence than physical data independence. ये बात मैंने आपको बता दी थी कि जो लॉजिकल data इंडिपेंडेंस है उसको चेंज करना, उसको मॉडिफाई करना बहुत डिफ़िकल्ट है physical data इंडिपेंडेंस से, because application programs are having depended on the logical structure of a database. जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था रिलेशनशिप के बारे में, it means कि जब भी हम लॉजिकल के अंदर कुछ भी चेंजेस करते हैं तो उसके अंदर हमें रिलेशनशिप का पूरा ध्यान रखना होता है। जो डेटाबेस का लॉजिकल स्ट्रक्चर है वो पूरा डिपेंडेड होता है एप्लीकेशन प्रोग्राम्स पर, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ कि लॉजिकल में कुछ चेंज करना it means कि आप उसके अंदर कुछ अपडेट्स लेके आ रहे हो, ठीक है। कोई फाइल को अपडेट करना, जब भी कोई फाइल को अपडेट किया जाता है तो पीछे वाली फाइलों को कभी छोड़ा नहीं जाता, उनको भी साथ लेके काम किया जाता है। तो आप जो नई फाइल को अपडेट कर रहे हो उसको किस में अपडेट कर रहे हो वो चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो ये होता है लॉजिकल data इंडिपेंडेंस। अगर आप लॉजिकल में चेंज करोगे, अगर इसका इफेक्ट इसके हायर लेवल पे नहीं पड़ेगा तो आप इसको बोल सकते हो कि ये लॉजिकल data इंडिपेंडेंस है, ठीक है। उसका जो हायर लेवल होगा वो व्यू लेवल होगा। चलिए अब हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं। ये आता है data base design. ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये टॉपिक दो साल पहले एग्ज़ाम में आया था, हो सकता है कि इस बार फिर से आ जाए, तो हम इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ेंगे। तो data base design का मतलब क्या है कि अब हमें अगर डेटाबेस को डिज़ाइन करना हो तो उसको हम किस किस तरीके से डिज़ाइन कर सकते हैं, हमें उस डेटाबेस को डिज़ाइन करने के लिए किन किन स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक मेन कॉन्सेप्ट है। तो स्टार्ट हम करते हैं इसके डिफाइन से। Database design is the process of preparing logical and physical structure of data stored in a database to meet the information required of various application. देखो डेटाबेस होता क्या है, डेटाबेस को बनाने का मेन पर्पस क्या है। इसका मेन पर्पस ये है कि आपके पास जो भी data है, अगर आप उस data को डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशन पे यूज़ करना चाहो तो आप इसको वहाँ पे यूज़ कर सकते हो। आपस में शेयर करने के लिए हमें डेटाबेस को डिज़ाइन करना होता है, ठीक है, ताकि आप अपने एक ही इंफॉर्मेशन को आप डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशन पे यूज़ कर सको।
तो जैसे यहाँ पे बोला गया है कि data base design एक प्रोसेस होता है जहाँ पे डेटाबेस के अंदर जो भी आप data स्टोर करते हो उसका लॉजिकल और physical स्ट्रक्चर को प्रिपेयर करना होता है। तो आप उस डेटाबेस को यूज़ करके आपकी जो भी वेरियस एप्लीकेशन है वहाँ पे अगर कोई भी data की रिक्वायरमेंट है, जो भी इसको इन्फॉर्मेशन चाहिए, आप उस इंफॉर्मेशन को डेटाबेस से सीधा एक्सेस करवा के वहाँ पे यूज़ कर सकते हो। ठीक है, फॉर एग्जांपल आपकी जो जीमेल आईडी है, अगर आप जीमेल आईडी का यूज़ कहीं भी अलग-अलग एप्लीकेशन में करते हो, क्योंकि अगर किसी भी वेबसाइट के अंदर आप लॉगिन करते हो तो आपको वहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस देना होता है। अब आपकी जैसे जीमेल के अंदर अकाउंट है, अगर आप जीमेल का अकाउंट किसी भी एप्लीकेशन में करते हो तो वो एप्लीकेशन उस जीमेल के डेटाबेस पर जाके आपके ईमेल आईडी को चेक करेगा कि ये वैलिड है या नहीं है। ठीक है, तो आप किसी अदर वेबसाइट में अपनी जीमेल आईडी दे रहे हो तो वो साइट क्या कर रही है, वो आपके जीमेल का डेटाबेस एक्सेस कर रही है। ठीक है, तो हर एक काम को ईजी बनाने के लिए एक डेटाबेस को डिज़ाइन किया जाता है जहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशन के अंदर अपना data एक्सेस करवा सको। ठीक है, तो अब बात करते हैं कि डेटाबेस को बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए होता है, हमें किन-किन steps को फॉलो करना पड़ेगा। ठीक है, अब मैं आपको जो steps बताऊंगा तो आपको इसमें याद रखना है कि आप एक डिज़ाइनर हो, आप एक डेटाबेस को डिज़ाइन करने वाले हो। ठीक है, तो यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट आता है data collection and analysis, second point है conceptual database design, third आता है data model mapping, फोर्थ आता है refinement of schema जिसको आप बोलते हो view database design, and last में हम बात करेंगे physical data base design के बारे में। तो चलिए हम इन सारे steps को वन बाय वन पढ़ लेते हैं। तो यहाँ मैं फर्स्ट बात करता हूँ data collection and analysis. For example आप एक डिज़ाइनर हो, आपको एक डेटाबेस design करना है, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, आप जिसके लिए डेटाबेस बनाना चाहते हो या फिर data base design करना चाहते हो तो आपको उस डेटाबेस के अंदर कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन को स्टोर करना है। आप पहले क्या करोगे, उस इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करोगे। कलेक्ट करने के बाद आपको वहाँ पे एनालाइज करना पड़ेगा कि उस इंफॉर्मेशन में से आपके लिए कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन यूज़फुल है। ठीक है, पहले आपने क्या किया, data को कलेक्ट किया। कलेक्ट करने के बाद आपको चेक करना है कि इसके अंदर कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन उस डेटाबेस के लिए यूज़फुल है। तो चलिए हम इसको पॉइंट बाय पॉइंट पढ़ लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट ये आता है कि in the first step of database design process designers meet the potential database user to collect their information requirement. जैसा आपको बताया कि data base design के फर्स्ट प्रोसेस में क्या होगा कि जो डिज़ाइनर होगा वो उस डेटाबेस यूज़र से मिलेगा। ठीक है, मिलने के बाद क्या करेगा, वो जो भी इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट होगी उस डेटाबेस के लिए वो उसको वहाँ पे कलेक्ट करेगा।
तो यूज़र क्या करेगा, user provides them their present and future information need. तो यूज़र क्या करता है कि उसको प्रेजेंट और फ्यूचर जो भी इसको इंफॉर्मेशन नीड होगी वो उसको प्रोवाइड करवा देगा। किसको? डिज़ाइनर को। The data so collected is then analyzed to identify the data needed to generate that information and the data source are identified. तो data को कलेक्ट करने के बाद क्या करना होगा कि हमें उसको एनालाइज करना पड़ेगा टू आइडेंटिफाई द data, ठीक है। फिर data को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा needed to generate that information, इस इंफॉर्मेशन को किस तरीके से जनरेट करना है, and the data source are identified, और वहाँ पर data सोर्स को भी आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। ओके, तो फर्स्ट स्टेप में ये रहेगा कि आपको उस, उस इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना है, कलेक्ट करने के बाद उस data को आपको एनालाइज करना है और उसको एक इंफॉर्मेशन के फॉर्म में जनरेट करना है, ठीक है, जो भी आपको वहाँ पे data की नीड है। सो सेकेंड मैं बात करता हूँ Conceptual data base design. तो अब क्या करना है कि जो आपने इंफॉर्मेशन को एनालाइज किया है उसको एनालाइज करने के बाद आपको एक क्या करना पड़ेगा, आपको एक Conceptual schema यानी कि डेटाबेस की Conceptual schema को क्रिएट करना पड़ेगा, जहाँ जो क्या होना चाहिए कि सारे DBMS से इंडिपेंडेंट होना चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट में आपको ये बता रखा है कि after data collection and analysis the next is to create a conceptual scheme of the database which is independent from all DBMS। Second point में क्या दे रखा है कि conceptual scheme is the detailed description of all the entities. तो Conceptual scheme क्या होती है कि आप वहाँ पे जो भी एंटिटीज़ का यूज़ करोगे, एंटिटीज़ आपको बता चुका हूँ कि वहाँ पे कोई भी ऑब्जेक्ट, पर्सन या किसी का आप डेटाबेस बना रहे हो उसको हम एंटिटीज़ बोलेंगे। तो जितनी भी एंटिटीज़ होगी आपको उनकी डिटेल को क्या करना पड़ेगा, डिस्क्राइब करना पड़ेगा, ठीक है। डिस्क्राइब कैसे करोगे कि उसके अंदर क्या क्या रिलेशनशिप बनेगी, कौन कौन से कॉन्स्टेंट्स का यूज़ करोगे, और उसको इस तरीके से तैयार करोगे कि उसको नॉर्मल ह्यूमन भी अच्छे तरीके से समझ पाए। ओके, यानी कि उसको समझ आए, ऐसा हमें क्या करना है, Conceptual schema तैयार करना है। तो Conceptual schema को तैयार करने के लिए हम क्या करते हैं, हम कुछ टूल्स का यूज़ करते हैं जो उस स्कीमा को एक ग्राफिकल रिप्रेजेंट करता है। उस डेटाबेस को एक ग्राफिकली रिप्रेजेंट करने के लिए हम डेटाबेस का Conceptual scheme को शो करेंगे, जिसके अंदर हम क्या करेंगे, ई आर मॉडल या फिर ई आर चार्ट का हम यूज़ करेंगे। ई आर मॉडल क्या होता है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में पता चल जाएगा। चलिए मैं बात करता हूँ थर्ड पॉइंट की, जो है data model mapping. अब आपने क्या किया है कि आपने अभी ई आर मॉडल बना लिया। ई आर मॉडल बनाने के बाद क्या करना है, आपको उसको एक data model देना पड़ेगा। आपको मैंने data model चार पढ़ाए थे, अब आपको उसको किस मॉडल के अंदर रिप्रेजेंट करना है वो आपको यहाँ पे उसकी मैपिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। ई आर मॉडल तो एक डेटाबेस बनाने का ज़रिया हो गया, लेकिन हम उसको एक्चुअल रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, हम इसको एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन नहीं कह सकते। एक्चुअल इम्प्लीमेंट तभी होगा जब हम data model mapping करेंगे, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं logical data base design.
तो इसमें क्या होता है कि data model mapping is that phase of database design where we translate the conceptual model into actual implementation of the database. इसमें बोला गया कि जो data model mapping है वो data base design का ऐसा फेस है जहाँ पे हमें कॉन्सेप्चुअल मॉडल को ट्रांसलेट करना पड़ेगा, वो भी डेटाबेस के एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन में। ठीक है, ईआर मॉडल को हम कभी भी एक्चुअल रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, हम उसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर सकते हैं, लेकिन हम एक्चुअल डेटाबेस को ईआर मॉडल के ज़रिए रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। हमें क्या करना पड़ेगा, हमें उसके लिए data model यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, तो mapping is DBMS depending activity and carried out according to DBMS product. जो मैपिंग होती है वो DBMS पर डिपेंडिंग एक्टिविटी होती है, जिसको हमें DBMS product के अकॉर्डिंग कैरिड आउट करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे रिलेशनल डेटाबेस मॉडल हो गया, आपको, आपको पता है कि उसके अंदर जो data रिप्रेजेंट होगा वो टेबल के फॉर्म में होगा, तो आपको उस प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग ही क्या करनी पड़ेगी, मैपिंग करनी पड़ेगी। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे कि यहाँ पे logical data base design करेंगे, तो इसके साथ क्या कर सकते हो कि जो भी आप logical data base design करोगे आप उसका एक व्यू भी तैयार कर सकते हो। ठीक है, data model mapping के अंदर आप उसका व्यू तैयार कर सकते हो। तो यहाँ पे डेटाबेस को किसी एप्लीकेशन के अंदर हमें कैसे व्यू करवाना है तो उसको भी इसी फेज के अंदर डिज़ाइन किया जाएगा। ठीक है, तो पूरा schema तैयार करने के बाद नेक्स्ट टॉपिक आता है refinement of schema. तो फर्स्ट स्टेप आता है refinement of schema. इसमें क्या करना है, देखो जैसे data model mapping के अंदर क्या किया था, आपने एक schema तैयार की थी, आपने उसका एक एक्सटर्नल schema तैयार की थी, it means कि एक स्पेसिफिक एप्लीकेशन के लिए उसका एक व्यू लेवल तैयार किया था। तो schema तो बात ठीक है, लेकिन हर किसी को पूरा data नहीं दिखा सकते। हमें क्या करना होगा कि जितना data उस यूज़र के लिए इनफ होगा हमें उतना ही data उसको दिखाना पड़ेगा। जैसे एग्जांपल लेते हैं बैंक का। बैंक के अंदर जो कैशियर होता है वो पैसे को डिपॉजिट भी करता है और विड्रॉ भी करता है। ठीक है, अब करना क्या है कि जो कैशियर वहाँ पे होता है, जब वो किसी का अकाउंट नंबर एंटर करता है तो उसके पास उस यूज़र की पूरी डिटेल वहाँ पे शो हो जाती है। ठीक है, तो एग्जाम्पल के लिए मान सकते हो कि उसके पास डेटाबेस का पूरा schema दिखाई दे रहा है। अगर आप वही ट्रांजैक्शन अगर अपने मोबाइल एप्लीकेशन से करोगे, जैसे फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे, तो अगर आप किसी का मोबाइल नंबर या अकाउंट नंबर एंटर करते हो तो आपको उसका पूरा data वहाँ पे दिखाई नहीं देता। आपके पास क्या होता है कि उस schema का कुछ पार्ट ही दिखाई देता है। जो आपको schema का कुछ पार्ट दिखाई दे रहा है उसको हम बोलते हैं सब schema.
ठीक है, तो इस टाइम में क्या करना है कि हमें एक्स्ट्रा schema ही तैयार करनी है किसी स्पेसिफिक एप्लीकेशन के लिए, लेकिन हम यहाँ पे साथ में क्या करेंगे, उस schema को हम डिवाइड करेंगे सब schema के अंदर। जो भी यूज़र्स की नीड होगी उसके अकॉर्डिंग ही हम एक schema को सब schema में डिवाइड करेंगे और इस प्रोसेस को हम बोलेंगे नॉर्मलाइजेशन। ठीक है, एक, एक schema को सब schema में डिवाइड करना, वो भी यूज़र की नीड के अकॉर्डिंग, इस प्रोसेस को हम बोलेंगे नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन क्या होता है ये टॉपिक भी आपको आगे देखने को मिलेगा। ठीक है, तो नीचे सब schema क्या होता है आपको नीचे इसकी डिफाइन दे रखी है। Sub schema refers to the database view but for the data items and records which are used in a particular application or by a particular user. Sub schema refer करता है डेटाबेस के व्यू पर, लेकिन तो पर्टिकुलर एप्लीकेशन के अंदर यूज़ किया जाता है कि उसको कौन-कौन से data आइटम्स रिप्रेजेंट करवानी है, कौन-कौन से रिकॉर्ड्स उसको रिप्रेजेंट करने हैं, और ये भी किसी पर्टिकुलर यूज़र के द्वारा ही इसको डिवाइड किया जाएगा सब schema को। ठीक है, यूज़र भी अलग-अलग तरह के होते हैं कि किस यूज़र को कितना data दिखाना है। Okay, many sub schema can be derived from one schema. आप एक schema से कितने भी सब schema को डिराइव कर सकते हो, कितने भी उसको डिवाइड कर सकते हो। ठीक है, तो इस स्टेप के बाद हम बात करेंगे जो आपका लास्ट स्टेप आता है वो है physical data base design. तो physical data base design क्या होता है कि in the in this phase we specify the structure of database in terms of physical design. तो इस फेज में हमें क्या करना है कि जो physical design के टर्म्स, जो डेटाबेस की स्ट्रक्चर होगी, हमें उसको स्पेसिफाई करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे आपको मैंने बताया था कि उसका फाइल सिस्टम क्या होगा, कैसे उसकी मेमोरी को श्रिंक किया जाएगा, एक्सपेंड किया जाएगा, तो वो हमें physical data base design के अंदर करनी पड़ेगी। ठीक है, यानी कि इसको physical design के, उसको physical design की टर्म्स के अंदर हमें डेटाबेस की स्ट्रक्चर को स्पेसिफाई करना पड़ेगा और यहाँ पे हम क्या-क्या डिज़ाइन कर सकते हैं उसकी स्टोरेज स्ट्रक्चर को। ठीक है, तो यहाँ पे हम उसकी स्टोरेज स्ट्रक्चर को, एक्सेस पाथ को, उसके मेथड्स को और फाइल ऑर्गेनाइजेशन को यहाँ पे हम डिज़ाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो इस करके हम पूरा एक डेटाबेस को डिज़ाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो आपका data base design वाला टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है। चलिए मैं आपको इसको शॉर्ट में बता देता हूँ। सबसे पहले हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें data को कलेक्ट करना है। कलेक्ट वो करना है कि जो उस डेटाबेस के लिए रिक्वायरमेंट हो, जो उस डेटाबेस के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए हो, हमें उस इंफॉर्मेशन को पहले कलेक्ट करना है। कलेक्ट करने के बाद हमें उस data को एनालाइज करना पड़ेगा। ठीक है, एनालाइज करने के बाद हमें क्या करना है, उसको एक ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना है। ठीक है, हम जो ग्राफिकल रिप्रेजेंट करेंगे वो हम करेंगे ई आर मॉडल से। अब जो ई आर मॉडल है वो एक कॉन्सेप्चुअल डिज़ाइन है। ठीक है, यानी कि हम इसको रफली बना सकते हैं लेकिन हम इसको एक्चुअली इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते।
तो हम इसको एक्चुअली इम्प्लीमेंट करने के लिए हम यूज़ करेंगे data model mapping का, जिसमें हम क्या करते हैं कि जो भी data model आपको चाहिए आप उसको सिलेक्ट करके आप उस ई आर मॉडल को डेटाबेस के एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन के अंदर ट्रांसलेट कर सकते हो। ठीक है, ई आर का मॉडल आप यूज़ करके आप उसको अपने data model के अंदर स्टोर कर सकते हो। तो data को स्टोर करने के बाद हमें क्या करना है, हमें उसका एक व्यू लेवल तैयार करना है कि वो data जो हमने स्टोर किया है उसको हम किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये काम भी data model mapping के अंदर ही होगा। ओके, तो यहाँ पे एक schema बन जाएगी। ठीक है, लॉजिकल data base design के साथ साथ यहाँ पे एक एक्सटर्नल schema बन जाएगी जिसको आप बोलते हो व्यू। ठीक है, आप किसी भी डेटाबेस का किसी एप्लीकेशन के लिए व्यू ले सकते हो data model mapping के अंदर। उसके बाद हमें क्या करना है कि हमें सभी को पूरा data नहीं दिखाना होता, हमें क्या करना होता है कि किसी यूज़र, कोई पर्टिकुलर यूज़र है उसको किसी पर्टिकुलर एप्लीकेशन का data दिखाना है। तो data दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, रिफाइनमेंट करेंगे। तो रिफाइनमेंट क्या होता है कि schema जो होती है हम उस schema को सब schema में डिवाइड करते हैं। सब schema में डिवाइड करने के लिए हम एक प्रोसेस का यूज़ करेंगे जिसको हम बोलते हैं नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस है जो हमारे data को एक कंसिस्टेंट वे में लगाएगा। ठीक है, जिस यूज़र को किसी स्पेसिफिक एप्लीकेशन के लिए जितना data चाहिए वो data उसको प्रोवाइड करवाया जाएगा। कब? जब हम उस schema को सब schema में डिवाइड करेंगे। ठीक है, सब schema क्या होता है, वो schema का पार्ट ही होता है जो कि पूरे डेटाबेस का data नहीं होता, वो सिर्फ कुछ ही पार्ट होता है डेटाबेस के data का। ओके, तो आप एक schema से कितने भी सब schema को डिवाइड कर सकते हो। ओके, तो इस स्टेप के बाद हमें क्या करना होगा कि जो हमने data को स्टोर किया है अब उसको हमें फिजिकली डिज़ाइन करना पड़ेगा। ठीक है, physical design कैसे, कि उसके अंदर किस फाइल सिस्टम का यूज़ किया जाएगा, ठीक है, उसको कैसे एक्सेस किया जाएगा, उसको एक्सेस करने के जो मेथड्स होंगे वो क्या-क्या होंगे, ठीक, तो वो चीज़ को हम डिज़ाइन करेंगे physical data base design के अंदर। ओके, सो ओके स्टूडेंट्स, तो आपका ये टॉपिक यहाँ पे ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करने वाले हैं ई आर मॉडल के बारे में। ठीक है, तो ई आर मॉडल क्या होता है हम इसको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। सो, इस चैप्टर के जो नोट्स होंगे वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आपको इस ट्यूटोरियल में कोई भी डाउट है तो प्लीज़ आप मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हैं। Instagram का जो लिंक होगा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Okay, so okay students, that's enough for today. See you in the next video. Take care and bye bye.